दोस्तों, एक Atom यानी अणु, जिसको शायद आपने पहले कभी नहीं देखा होगा, वो कितना छोटा होता है, किस हद तक छोटा हो सकता है, और क्या ये अणु अपने आप में एक अल्टीमेट और ठोस पदार्थ है या फिर अणु के अंदर भी कोई दुनिया है? क्या है ये अणु और क्या है इस अणु यानी एक Atom के भीतर? अगर आप डिटेल में इसके बारे में जानना चाहते हैं तो बने रहे the knowledge के साथ। दोस्तों, Atom के बारे में तो आपने सुना ही होगा। Atom यूनिवर्स में मौजूद सभी पदार्थों की सबसे छोटी इकाई है और हमारे ब्रह्मांड में जितनी भी चीजें हैं वो एक अणु से ही बनी होती है। ये अणु या एटम्स तीन मुख्य Particles प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर बने होते हैं। Atom का आकार इतना छोटा होता है कि इसके बारे में कल्पना भी कर पाना बहुत मुश्किल है, इसलिए Atom का एग्जैक्ट आकार समझना थोड़ा कठिन है। लेकिन दूसरी चीजों के साथ इसकी कंपैरिजन करने के बाद आपको बड़ी ही आसानी से यह समझ में आ जाएगा कि Atom आखिर किस हद तक छोटा हो सकता है। तो चले दोस्तों, आज आपको Subatomic दुनिया में ले जाते हैं और बताते हैं कि एक अणु किस हद तक छोटा हो सकता है। मैं हूं हितेश गिरी गोसाई, आप हैं the knowledge के साथ, और चले जानते हैं परमाणुओं की दुनिया की वो सच्चाई जो शायद आप न जानते हो। Atom का साइज जानने से पूर्व चले Atom के बारे में पहले जान लेते हैं। दोस्तों, Atom एक ग्रीक शब्द है जिसका मतलब होता है कि जिसे डिवाइड नहीं किया जा सकता। इस ब्रह्मांड में मौजूद सभी चीजों का निर्माण Atom से हुआ है। आप, मैं, सारे इक्विपमेंट्स, ये पृथ्वी, सूरज, ग्रह, तारे, निहारिकाएं और पूरा का पूरा यूनिवर्स असल में एटम्स का ही समूह है। लेकिन दोस्तों, पूरी दुनिया का सर्जन करने वाला Atom भी अंदर से नक्कर यानी सॉलिड नहीं होता है, बल्कि Atom के भीतर भी बहुत सारा खाली स्पेस होता है। एक Atom अपने आकार में 99.99999996% अंदर से खाली होता है। तो चले अब दोस्तों चलते हैं Subatomic स्केल की उस दुनिया में जहां मैं आज आपका परिचय एक अणु से करवाऊंगा।
अगर ऑन एवरेज एक इंसान का वेट 70 किलोग्राम मान ले तो उसमें 7 ऑक्टिलियन एटम्स मौजूद होंगे। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि हमारी पृथ्वी पर रेगिस्तान, गांव, शहर, जमीन, पहाड़ और समंदर के पानी के भीतर भी रेत के जितने कण हैं उतने यूनिवर्स में स्टार्स हैं। लेकिन दोस्तों, रेत के महज एक कण के अंदर कितने Atom है ये बात अगर पूछी जाए तो रेत के एक कण के भीतर Atom की कुल संख्या यूनिवर्स में मौजूद टोटल स्टार या यूं कह लीजिए कि पृथ्वी के रेत के सभी कणों से बहुत बहुत ज्यादा है। और ये रेत के एक कण के भीतर के एटम्स की बात है। दोस्तों, आप इस छोटी सी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि एक Atom कितना छोटा हो सकता है। रेत के एक छोटे से कण में 50 क्वांटिलियन एटम्स होते हैं। 50 क्वांटिलियंस यानी कि 50 के पीछे 18 जीरो। दोस्तों, थियोरेटिकल कैलकुलेशन के हिसाब से लार्जेस्ट Atom का रेडियस 300 पिकोमीटर है, जो कि 0.6 नैनोमीटर के बराबर है। इसे अगर मीटर में नापे तो होगा 1.0 into 10 to the power -10 metre, यानी कि एक Atom एक मीटर का 10 अरबवां हिस्सा है। इस बात से आप ये सोच सकते हैं दोस्तों कि एक Atom किस हद तक छोटा होता है। लेकिन बात यहां पर खत्म नहीं होती। जब वैज्ञानिकों ने Atom की डीप स्टडी की तो उन्होंने पाया कि Atom यानी अणु ब्रह्मांड की सबसे छोटी चीज नहीं है। असल में Atom भी 3 Subatomic Particles से मिलकर बना होता है, जिसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स कहा जाता है। ये तीनों Subatomic Particles मिलकर एक Atom बनाते हैं, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन Atom के न्यूक्लियर यानी कि उसके केंद्र का निर्माण करते हैं और इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियर के चारों ओर चक्कर लगाता है, ठीक वैसे ही जैसे पृथ्वी सूरज के आसपास चक्कर लगाती है। जिसमें दोस्तों प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स लगभग सेम मास के होते हैं, जिनकी साइज होती है करीब 8.4 into 10 to the power -15 metre. Atom के तीसरे Subatomic Particles इलेक्ट्रॉन्स की बात करें तो उसका साइज स्वयं Atom से करीब 10 करोड़ गुना ज्यादा छोटा होता है। इलेक्ट्रॉन्स की साइज 1 into 10 to the power -18 से लेकर 1.2 into 10 to the power -15 metre तक होती है। और इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग बात यह है दोस्तों कि Atom के भीतर के ये तीन Subatomic Particles proton, neutron और इलेक्ट्रॉन ब्रह्मांड के सबसे छोटे Particles नहीं है। वैज्ञानिकों ने जब इन तीनों को दो हिस्सों में डिवाइड करना चाहा तो ये भी हिस्सों में डिवाइड हुए, यानी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स भी कोई और Particles से मिलकर बने होते हैं, जिनका आकार उनसे अरबों गुना ज्यादा छोटा होता है। प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन्स जिन फंडामेंटल Particles से मिलकर बने होते हैं उन्हें कहा जाता है quarks and leptons. Proton 2 up quarks and 1 down quarks से मिलकर बना होता है, जबकि neutron 2 down quarks and 1 up quarks से मिलकर बना होता है और इलेक्ट्रॉन उसके फंडामेंटल Particles लेप्टॉन से बने होते हैं। दोस्तों, इन फंडामेंटल Particles का साइज अभी कंफर्म नहीं किया गया है, लेकिन इनके साइज के बारे में अनुमान किए गए हैं। हालांकि ये अनुमान अभी थियरी तक सीमित है, इन्हें प्रूव नहीं किया गया है। फिर भी चले आज हम इनके थियोरेटिकल साइज के बारे में भी जान लेते हैं।
तो सबसे पहले क्वार्क्स का साइज होता है 1 × 10⁻¹⁹ मीटर। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का निर्माण करने वाले ये क्वार्क्स Atom से खरबों गुना छोटे होते हैं, लेकिन फिर भी ये लेप्टॉन से साइज में बड़े होते हैं। लेप्टॉन्स साइज 1 × 10⁻²⁴ मीटर। दोस्तों, मैटर के 12 बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स में लेप्टॉन्स सबसे छोटे हैं। इनका आकार बेहद ही छोटा है। हम हमारी आम आंखों के साथ इसकी तुलना करें तो मान लीजिए कि हमारे सामने ये है ही नहीं, ये अदृश्य है, इनकी कोई मौजूदगी ही नहीं है। लेकिन भौतिकी की एक बेहद दुर्लभ और बेहद ही सूक्ष्म दुनिया में इनका अस्तित्व है। दोस्तों, आगे हमने जो डिस्कस किए वो Subatomic particles, proton, electrons और न्यूट्रॉन्स और उनका निर्माण करने वाले fundamental particles quarks and leptons, ये सब फर्मियन Particles की कैटेगरी में आते हैं। लेकिन दोस्तों, इस मास वाली चीजों को आपस में जोड़ने के लिए प्रकृति में चार प्रकार के मूलभूत बल भी है, जिन्हें हम four forces of the nature कहते हैं, जो है gravitational force, electromagnetic force, strong nuclear force and weak nuclear force. और इन चारों फोर्सेस के वजूद के लिए जो Particles रिस्पॉन्सिबल है उन Particles को कहा जाता है बोसॉन। यानी कि इन बोसॉन्स की वजह से ही नेचर के चार फोर्सेस काम करते हैं। बोसॉन के फंडामेंटल Particles की बात करें तो वो है photons, gluon, Z boson, W boson और हिग्स बोसॉन। और एक और भी है ग्रेविटॉन, लेकिन ग्रेविटॉन एक थियरी है, अभी तक इसे प्रूव नहीं किया गया है। अगर हम हिग्स बोसॉन के साइज की बात करें तो इनका साइज करीब इलेक्ट्रॉन्स के बराबर ही होता है। लेकिन दोस्तों, ये सारे Particles यूनिवर्स के सबसे छोटे Particles नहीं है। जैसा कि दोस्तों मैंने आगे बताया, फंडामेंटल Particles के बाद एक बेहद ही सूक्ष्म दुनिया की शुरुआत होती है और उस दुनिया में एक बेहद ही छोटी साइज की कल्पना की गई है जिसे कहते हैं प्लैंक लेंथ। इस प्लैंक पार्टिकल को टाइनी ब्लैक होल भी कहा जाता है क्योंकि इसकी लंबाई खुद इसके स्वार्ट्सचाइल्ड रेडियस के बराबर होती है और ये प्लैंक लेंथ एक परमाणु से 10,000 खरब गुना छोटी होती है, जिसकी साइज 1.6 × 10⁻³⁵ मीटर होती है। और इसलिए इस पार्टिकल को वैज्ञानिक ब्लैक होल की सिंगुलैरिटी से भी जोड़ते हैं। दोस्तों, स्ट्रिंग थियरी के अनुसार एक स्ट्रिंग की लंबाई इस प्लैंक लेंथ से भी छोटी होती है और इस थियरी के अनुसार ब्रह्मांड की सबसे छोटी चीज होती है स्ट्रिंग। स्ट्रिंग अभी तक एक थियरी में ही कैद है, इसे प्रूव नहीं किया जा सका है और शायद ये इतनी छोटी है कि इसे हम कभी प्रूव भी ना कर सके। लेकिन ये स्ट्रिंग थियरी हमारे अनसुलझे भौतिकीय के सवालों का जवाब देती है और ये बेहद ही जटिल विषय ग्रेविटेशन को भी एक्सप्लेन करती है। ये थियरी इतने छोटे स्केल की बात करती है जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। और दोस्तों, सच तो ये है कि हम जिस भी पार्टिकल को भीतर से जानने की कोशिश करते हैं उसके उतने ही टुकड़े हो जाते हैं। हर पार्टिकल दो टुकड़े में बट जाता है। Physics के कई साइंटिस्ट कहते हैं कि हम स्पेस को जितना बांटे उतनी बार वो बटेगा। स्पेस के प्रत्येक टुकड़े को दो हिस्सों में बांटा जा सकता है। और दोस्तों, इससे ये बात साबित होती है कि यूनिवर्स बड़े और छोटे दोनों ही लेवल पे इनफाइनाइट है।
हमारे लिए ब्रह्मांड की सबसे बड़ी चीज वो है जिसे हमने खोजी है या जिसे हम महसूस कर सकते हैं, और सबसे छोटी चीज भी वही है जिसे हमने अब तक खोजी है या जिसको हम अपनी 5 ज्ञानेंद्रियों द्वारा महसूस कर सकते हैं। लेकिन शायद सच बात तो यह है कि यूनिवर्स बड़े और छोटे दोनों ही लेवल पे अनंत है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और Quantum Physics की स्ट्रिंग थियरी के बारे में अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट जरूर करें। अगर बहुत सारे कमेंट आते हैं तो जरूर मैं उस पर एक वीडियो बनाऊंगा। और Quantum Physics के ऊपर मैंने बनाए 3 Videos आप आज ही देख सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और अगर आप नए हैं तो the knowledge को जरूर सब्सक्राइब करें। अपना बहुत सारा ध्यान रखें। Have a good day, take care.